हेलो स्टूडेंट्स वेल्कम बैक टू पीएस और आज की इस वीडियो में हम आपके लिए हैं टैन्थ नियूस हिंदी के मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेशन आंसर जो की एक्जाम के पॉइंट ओफी से काफी इंपोर्टेंट है इस वीडियो में आपको जानने को मिलेगा प् करके भी जाए कहीं भी कोई डाउट है तो आप मुझे कॉमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं हिंदी के क्वेशन पेपर का सुलूशन प्रवाइट करने से पहले मैं आपको बता दूँ कि अगर आप इनके चैप्टर्स को अच्छे से पढ़ लेते हो कहानियों को समझ लेते निस ने आपके स्लेबस को बाइफर्केट कर दिया है मतलब विभाजित कर दिया है तो अभी आपका जो स्लेबस में है वो तू पार्ट में डिवाइड है ठीक है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपके ओवरोल स्लेबस का 40 परसंट जो है वो आपको बिल्कुल नहीं बहादुर अभार की दुनिया सुखी राचकुमार अंधेर्नग्री नाकुन क्यों बढ़ते हैं शत्रंच के खिलाली और सार कैसे लिखें यह आपके राइटिंग से रिलेटेड मतलब आप जो है सार कैसे रिखेंगे पत्र कैसे लिखेंगे निबद कैसे लिखेंगे ठीक ह इसमें आपका खंड ए और खंड बै अगर हम खंड ए की बात करें तो यहां से आपके question paper की शुरुवात हो जाती है खंड ए के अंदर क्या है आपको सारे के सारे जो है objective type questions दिये जाते हैं आप objective type में आपको किस किस टाइप के question दिये जाएंगे जैसे कि आपके fill in the blanks वाले हो गए है ना mcq हो गए इसके अलावा आपके जो है one word वाले question answers match वाले true false वाले यह सारे questions आपको खंड एक अंदर देखने को मिलेंगे basically सारे questions जो आपके one one mark के होते हैं अगर आपने chapters अच्छे से पढ़ रखे हैं concept clear कर रखे हैं तो यह question आप रामसे कर पाऊगे क्योंकि बहादूर ने क्यों जो है ऐसा किया यह किसी ने किसी को क्या बोला यह dialogue किसका है या फिर इस पात्र को जो है कहानी से match करिए true false बताइए तो जब आपके chapters clear होंगे तो यह तो आप रामसे करी लोगे है न खंड ए के बहुवी कल्पी प्रशन तरह परामसे कर लोगे तो इसके बाद जो हमारा खंड बैया आएगा उसमें आपके मिलेंगे आपको descriptive questions मतलब उनके ना answer आपको detail में लिखने होंगे उसमें आपको two marks व जो है यह one one mark के होंगे पहला question है कि मनुष्य के बारे में अपनी बात को अधिक इसपष्ट करने के लिए कबीर ने सोने के डैश का उधारन दिया है यह question लिया गया है आपके part number 2 से जिसका नाम है दोहे ठीक है तो दोहे में कबीर ने यह कहा था कि अगर कोई इंसान है और यहां परके और के लिए और अच्छे कपड़े पहन लें ठीक ठाक हो करके निकले लेकिन अंदर उसके खूबिया नहीं है अच्छे गुण नहीं है तो भी उसकी कोई प्रशंसा नहीं करता अगर आप किसी उंचे कुल में पैदा हो जाओ अच्छे खांदान में पैदा हो वो लेकिन आपके अंदर जो है अवगुड भरे पड़े हैं आप अच्छे नहीं हो अंदर से तो आपकी कोई प्रशनसा नहीं करेगा इस बात को जाधर स्पेश्ट करने के लिए कबीर ने जो है सोने के घड़े का उधारन दिया था अब यहां पर आपको क्या फिल करना है सो सोने का घड़ा उधारन कैसे दिया था कि मानलों कोई सोने का घड़ा है उपर से सोने का है लेकिन अंदर उसके शराव अगर हम बढ़ दें तो जो अच्छे लोग है जो सज्जन वेकती हैं वह उस घड़े की तारीफ नहीं करेंगे तो अगर यह आपको समझ में आता तो अ आजादी कवीता से अभी स्टार्टिंग में जितने इक्वेशंस आपको देखने को मिलेंगे न वहापकी कवीता उसे होंगे ठीक है तो आपको कवीता इंच्छे से पढ़ने पड़ेंगी से लिए अजादी का संबंध किस चीज से है शरम डैश और बलीदान से यह आगर तो आजादी चाहिए तो आपको श्रम करना पड़ेगा इसके लाब आपको त्याग दूसरी चीज़ा आपके त्याग और तीसरा अपका बलिदान तो आजादी का जो संबंद है वो श्रम त्याग और बलिदान से है चलिए नेकस्ट आपका कुशन है चंदर गहना से लौटी बेर कवीता में यह आपके कवीता है तो चंदर गहना से लौटी बेर कवीता में शोशक वर्ग का प्रतीक कुन है आप शोशक वर्ग कोन होता है जो लोग शोशड करते हैं किसी को उसको शोशड वर्ग कहा गया है तो इसमें कुछ पक्षियों के जान यह आपकी बूढ़ी पृत्वी का डुक है कवीता है जिसको निरमला पुतुल जी ने लिखा आ पर पहला मिलान यह है कि बूढ़ी जवान तो जवान पर इसका कौईता में बताए गया है कि पैड़ जो है वो बहुत दुखी है है ना वो चीखे मा रहे हैं चिला रहे हैं बचाव के लिए बुला रहे हैं तो खुश तो है नहीं यह भी गलत है आपका वातवरन कैसा है इस कविता के हिसाफ से वातवरन हमारा प्रदूशित है तो यह होगा आपका राइट नदिया कैसी है नद मैं असको भरो तो पिर एक प्वूरे सेंट्एंस में करी ना इसके रहां को ड़्यावटान से जैसे मैं आपको बताए नगा सब्सक्राटब में जयां डाइक जर्सपर्दाईं से और जातियों अनुकूल असर मिलते ही है ना सही मौका मिलते ही विद्वान को फिर से ग्यान और डैश की बाते करनी चाहिए तो यह रहीम जी ने दोहा दिया है उसमें उन्होंने कहा था कि सही मौका मिलने पर ही जो इंसान विद्वान है ना पूरा sentence भरना है तो इसमें कहा गया है इस कविता में जो पीड़ चीखे मार रहे हैं पुकार रहे हैं मतलब help मांग रहे हैं तो जो है वो क्या कह रहे हैं कि भई पेड़ अगर छोटी सी कुलहाडी को भी महसूस कर लेते हैं कि हमारी तरफ को कुलहाडी लेकर क्या रहा है तो वो डर के मारे बचाव के लिए पुकार रहे हैं तो यह पूरा sentence आपका यहाँ पर भरा जाएगा चलिए नेक्स कोशन है कोशन नंबर फॉर निमली कित में से किनी दो वाक्यों के रिक्तिस्थान को भरिए और अपनी उत्तर पुस्तिका में लिखिए ठीक है चार नंबर के हैं यह आपके और आपको करने हैं इनके दो के आंसर फरस्ट है हमारा फ है वह प्रकृटी किसका रोल प्ले कर रही है माऌ का जैसे कि मा अपने बच्चों को आचल देती है ऐसी ही तो प्रकृथि माऊ के रूप में आचल की छाएं दे रही है चाओं प्रदान कर रही है नेक्स्ट है आपका यह जो आहां कवीता है आहां कवीता के अनुसार कर्म डैश के बिना भागय रूपी डैश नहीं जल सकता ठीक है तो कर्म को किस से कंपेर किया गया है कर्म को तेल से कंपेर किया गया है और दूसरा भागय रूपी भागय रूपी को दीपक से कंपेर किया गया है यानि जिस प्रिकार दिये को जलाने के लिए तेल के आवशक्ता प है आपर दीपक से की गई है चलिए नेक्स कोईशन है आजादी कवीता में जो दरजी है उसने अपने अनुभाव के आधार पर बताया कि डैश और डैश आशक्ताव की पूरती ही आजादी है तो यह आजादी कवीता है इसमें एक चेला अपने उस्ताद से पूछ रहा है कि अजादी का मतलब क्या है उस्ताद जी बदाते हैं अपने अनुभव के आधार पर कि जो है हमारी जो बेसेक रिक्वाइरमेंट्स और हमारी बिल्कुल भूत आशक्ताव की पूरती ही आजादी कहलती है नेस्ट तरविक नेश नम्लिकित प्रशन ने से किनही से ब्रूम के नुसार निरंतर अभ्यास करने से मूर्क वेक्ति भी डैश और डैश बन जाता है तो वरंद जी ने कहा है कि अगर आप किसी भी चीज की लगातार प्रैक्टिस करते हैं तो आप पहले से बहुत जादा समझदार बुद्धिमान बन जाते हो है ना तो वो कहते हैं कि लगातार किसी चीज का अगर आप अभ्यास करते हो किसी मूर्क वेक्ति से कहा जाए एक ही काम को बार-बार करो बार-बार करो इसका लगातार अभ्यास करो इसकी प्रैक्टिस करो तो वो मूर्क वेक्ति भी कैसा बन जाएगा वो भी जो है चतुर और ग्यानवान बन जाता है तो पह राणी लड़की बनाकर प्रसुत करने में डैशयजय अलंग कार है तो यह आपको कविता है यह हो गया तू सरसो को चंदर में सर्हानी बनाकर प्रसुत एक अवाहन कवीता की भाषा डैश उत्भ१न है जिससे देशवासियों को आज़ाद नहीं था तो देश को और जागरूप करने के लिए उनके अंदर उत्साह भरने के लिए आज़ादी की भूख पैदा करने के लिए और ज्यादा उन्होंने कवीता लिखी थी तो इस कवीता की भाषा है वह और अश्पूर्ण का मतलब वह दूसरों को मोटिवेट क किस से अंधिकार और निराशा उस वक्त की जो जनता थी हमारे जो भारत वासी थे वो काफी निराशा से डूबे हुए थे तो इस निराशा से जूजने की प्रेड़ना उनको मिलती है चलिए यह हमने देख लिए हैं अभी हम इनके आंसर से रहे नेक्स्ट आपका एक काव्या आपको फर्क पता होगा जो कविता के रूप में लिखा जाता है उसको गद्ये बोलते हैं अब यह आपकी कविता की फार्म में लिखा गया है यह आपका काव्यांश ठीक है अब देखो आप डरना नहीं कि हम कैसे करेंगे आपटित को तो पढ़ना ही पढ़ेगा वह साथ पढ़ लेना अपना ध्यान से फिर इसके नीचे के question answers पर आना जैसे की देखो प्रिये विशाल विश्व को आंक उठा कर देखो अनुभाव करो हिर्दय से यह अनुपम सुश्मा कर देखो यह सामने अताहा प्रेम का सागर लहराता है उद पढ़ू तेरू इसमें ऐस कवी अपनी प्रिये से किसे देखने को कह रहा है चार ओप्षन है किस से देखने को विशाल विश्व को समुद्र को या मंदिर को ठीक है तो यहां पर आप देख सकते हैं आंसर भी है पर देखने को hè तो ही आपनी क्या may सै परेखने के लाइन के लिए बंड़ रहा है कवी के उसलधा भरा रहता है के लहरों पर बैठ कर सागर के कोने कोनंहें में घूमने का या फिर लहरों पर बैठकर दुनिया के कोने कोने में घुमने का लहरों के साथ गरजना करने का या फिर लहरों के साथ ऊपर नीचे उठने और गिनने का तो लहरों पर बैठ कर सागर के कोने कोने में घुमने का इसका आंसर भी हमें मिल जाएगा तो देखे रहा इसका आंसर के कोने कोने में लहरों पर ब चमकते हुए शंक के रूप में या लक्षमी के मंदिर के चमकते अधूरे बिंब के रूप में या तीसरा है लक्षमी के सने से बने मंदिर के चमकते गुंबद के रूप में या लक्षमी के शीशे के मंदिर के चमकते हुए गुंबद के रूप में तो देखो यहां पर कवी कि ये क्ल पना की है लक्षमी के मंदिर के चमकते और अधूरे बिंब के रूप में और इसका अंसर भी आपके सामने है तो अब किकल रहा जल नीधी तलपर दिंकर बिंब अधूरत अधूर, अधूर। है यहां से आपको सब्सक hon देख लेते हां अलं कार है तो यह जो आपके हैं यंदोऱ में आपको अलंकार बताया गया petits वाले में और इस कि बताइए क्या कुन सालंकार है तो इसमें है आपका अनुपरा सालंकार ठीक है चलिए नेक्स्ट आपका सरवादी कुप्यूक्त विकल्प चुनकर पूछे को प्रश्णों के उत्तर दीजिए वन वन मांक वाले हैं अभी देखिए आपके जितने भी वन मांक वाले आये थे होता है पूरी कहानी मैंने कई बाड़ी इसकस कर रखे आप चैनल पर जाकर चेक कर सकते हैं ठीक है तो इसमें जो है बहादूर जब लास्ट में लैसन के घर से भाग जाता है तो वो क्या अपने क्या होने का सबूत दे करके जाता है घमंडी निर्दोश या चोर या ऊपर ह इसमें बुरी प्रवत्यों के लिए किसरी शबुद का इस्तिमाल किया गया है पहला है पशुता दूसरा मानवता एहंकार यह शत्रुता है पुरी प्रवत्यों को दिखाने के लिए पशुता उह झूरी फिर लिarenthेश Lloyd énormément चट्ञा Scud užिए शबार और तर्पूस्टिका में ल लेस्न का नाम है अखबार की दुनिया इंटरो के बाद समाचार थोड़ी से डीटेल में लिखा जाता है जब कोई फ़से नीज पड़ते हैं कोई कुछ भी नियूस पड़ते हैं पहले इंट्रों दे कर एक रहते हैं और इसके बाद डीटेल में उसको देते हैं खबर को तो को क्या बोलते हैं तो इसको अकबार की भहत्षा में इसे ही समाचारी अगट्णा का बियोरा बोला जाता है दूसरा कोशन है अत्वा करके मतलब यह संब्च में नहीं आता तो आप दूसरे कौुशन को भी कर सकते हैं आसल झहां तो आपको आथवा करके दिया जाए उसको ध्यान रखना एक कोश्चन को टैम करना फटाफर दोनों पढ़ा और दोनों में से जो आता है उसको लिख दो दोनों लिखने का तो फायदा है भी निया सेकिन है इसमें गोरेया बार बार किस देश में जाने का जिक्र करती है जब आप इस कहानी को पढ़ते हो ना आपको बहुत को सीखने को मिलता है अच्छी भी कहानी है तो इस कहानी में गोरेया बार बार जाना चाहती है वो बार-बार बोलती है कि मुझे उस देश जाना है मुझे उस देश जाना है कौन सा देश था वो चार ओप्षन है चीन था मिस्र जर्मनी या लंदन तो बार-बार बोलती है कि मुझे मिस्र देश जाना है तो मिस्र आपका राइट आंसर है नेक्स्ट है निमलेखित प्रशनों के उत्तर के रूप में दे गए विकल्पों में स लैसन का जो नाम है अंदेर नगरी और इसके अंदर कहा गया कि वहां का राजा था चोपट तो इसकी जो कल्पना की गई है कहाने की उसका क्या कारण है चार ओप्षन है इस कहानी के मार्द हमसे ब्रिटिश शासन की न्याय प्रियता को उभारने का दृष्टिकों था या फिर दर्शकों के लिए हास्सीरस वातवरन जगने का प्रियास ता कि दर्शक को पढ़ के हसे या फिर ब्रिटिश शासन की सीधbang तो पार आम ना कर पाने किस ती ती मतलब महां पर जो बिटिश शासन था उसकी लोग सीधbang पर आवलोचन नहीं कर पा रहे था तो इस वज वो ब्रिटिश शासन की सीधे तोर पर कालोचन नहीं कर पा रहा था ठीक है नेक्स आपका कोशन है नीचे दिए कथनों में से किनी दो कथनों को तर पुस्तिका में लिखे और बताइए कि वह सही हैं गलत मतलब वही आपका राइट रोंग वाले हैं फिर्स्ट कोशन है समवाथडाता के विचार उन्हीं को चाप देगा ऐसे नहीं होता तो यह आपका फौल्स है नाखून पराचार अच्छी तरह से सोच समझ कर परख कर हमें किसी वस्तू या पद्दिति को अपनाना चाहिए तो यह बात आपकी सही है किसी बी चीज को आप सोचकर परक्दित तो राजय जवाब पढ़ोगे तभी आपको पता चलेगा कितने ने आई फिर हैं और किस प्रकार के राजा है वो तो नेक्स्ट आपका कोशन है इसमें आपको रिक्तिस्थानों की पूर्ति करनी है और चलिए इसको भी देख लेते हैं पहला कोशन है संयम एवं दूसरों के पुल झायज, होना ही मनुश्यता को पश्पियों से स्रेश्ट बनाता है तो इसमें है आपका कि सैयम एवं दूसरों के शुक दूख जवाब दूसरों के दूख Pak कईसे होंगी सम्वेदन शील होगे दूसरों के दुख को संजेंगे एव दूसरों के सुक को जो है सुक हमें पश्वों से यही गुण हमारा स्रेष्ट करता है कि अगर हम दूसरों के दुख को दुख को सुख समझते हैं दूसरे लोगों के परती समवेधनशील है तो यही जो हम लोग का गुण है वो हमें पश्वों से अच्छा बनाता है स्रेष्ट बनाता है चलिए आगे हम लो आप कोई भी ऐसे लिखते हो ना तो उसमें आपकी क्रम बद्धता होनी चाहिए मतलब आप सही तरीके से सही क्रम बद्धता तरीके से उसको लिखो दूसरा वाक्य चोटे और प्रभावशाली चोटे चोटे संटेंस आप बनाओ और इस तरीके के वर्ड आप यूज करो के व प्रभावशाली देखो इस तरीके के ना नेजटिव वर्ड दिये हुए हैं इसमें जैसे कि बड़े शब्द आप इस्तमाल थोड़ी करोगे दूसरे में इधर कॉमा के बाद जितने भी दूसरे नंबर के वर्ड है यह दूसरे में तो भरोगे आप बड़े बड़े तो आ दुसरे में दूसरे में इंड़र आतल समीघहर तो समने पम इसमें उट के वर्ण लॉसरे में करा मिल्प्र नम्वा एक बड़े However, तो चलिए हाक्विन कमार से बिए इसमें आपको अख़डियों तो तो आपको कहानी नहां निर्मला थी आप देख सकते हैं। अगला फिरिंदा ब्लैंक से आये ह्टा आए तो लागा टूहित करते हैं कि था एकश हम गृग्ण अखबारों की आयका यानि जब अखबार छपते हैं तो अखबारों के चपने बिकने की परिक्रिया मैं उससे तो पैसे आते हैं लेकिन एक और चीज है जिससे अखबारों की आमदनी होती है तो वो होते हैं एड़डिजवन्ट जिसको हम बोलते हैं हिंदी में विझ्यापन आपने देखा होगा अखबारों में जो है विझ्यापन होते हैं कार का क्रीम का है रॉयल का वो अलग लग चीजों के विझ्यापन होते हैं तो जो विझ्यापन होते हैं वो भी अखबारों की आयका प्रमुक साधन होते हैं नेक्स्ट है नाकून क्यों बढ़ते हैं इस पा शत्रण शे खिलाडी कहानी के हिसाब से लखनव डैश के रंग में डूबा हुआ था जब हम यह कहानी पढ़ते हैं तो हमें पता चलता है कि लखनव विलासिता में डूबा हुआ था उस वक्त पर ठीक है चलिए तो इसका यह आंसर ठीक है अगला आपको दिया हुआ है एक ग आपको अधिया होता है कि बस हलका फुलका पढ़ो मत पढ़ो डारेक्ट कोशन पर हम आसकते हैं लेकिन आप पढ़ित में कोशिश करें कि आप इसको पढ़िए बिना पढ़ा हुआ है क्या आप देखो इतना भी बहुत ही जादा गहराई से नीपना फड़ा फड़ा निशान लगाना है जैसे की पैसिज आपको हैं स्वाव लंबन और आत्म निर्भरता पहली ही लाइन से पता चल जाएगा कि लगभग टॉपिक क्या है आपके इस चैप्टर का किसी महापुरूष के बारे में हैं किसी जनरल समस्या के बारे में हैं तो यहां पर आप देख अर्थ तो एक ही है वह अर्थ है अपना अवलंब अर्थात खुद का सहारा खुद बनना ऐसे नहीं हम दूसरों पर डिपन है इस प्रकार दोनों शब्द जो है वह पराव लंबन या पराक्षिता त्याग कर खुद परिक्ष्रम करके खुद महनत करके दूसरों को पर लिए ठीक है सरवादिक हीन काम है कि न सान दूसरों पर डिपन रहे खुद के उपर डिपंड रही तो यह एकदम हीन और बौने इंसान का काम होता है जो दूसरों पर डिपेंड रहता है पराक्षरित को हमेशा आश्रे देने वालों के अधिन बनकर रहना पड़ता है जो इंसान दूसरों के ऊपर डिपेंड रहता है वो दूसरों का गुलाम ही बनकर रह जाता है उनके इशारों पर नाचने की बाद्यात को घोर पाप माना जाता है यानि दूसरों पर निर्भर रहने को घोर पाप और गलत बात माना जाता है इसके विपरीद जो इंसान खुद के पैरों पर खड़ा होता है खुद के उपर आश्रित होता है उसके लिए स्वरगुका द्वार पुन्यकार्यों का परिणाम और सप् आपको समझ में आ गया होगा अगर आपको कोई डाउट हो तो आप मुझे जरूर से पूछेगा ठीक है चलिए अब देखो इसके बेस पर हमने इसको पढ़के आइडिया लगा लिया है किसमें क्या कहा गया है पहला कोशन स्वाव लंबन और आत्म निर्भरता यह दोनों खड़ा होना तो यह तो हां दे रहे हैं इसक्षा दूसरे पर निर्भर होना नहीं जी बिल्कुल नहीं होना दूसरे का सहारा बनने से कतर ना बिल्कुल नहीं तो आपका यह दूसरा वाला ओप्शन ठीक है कि दूसरे के ऊपर पर पर पराश्चिता को त्याग कर अपने प तो दूसरों पर डिपंड रहने वालों को सम्मानित भी नहीं समझा जा था कर्मत का तो मतलब ही कर्म होता है कर्म तो करी नहीं नहीं तो यह आपके सब रॉंग है पहला आपका राइट है ठीक है चलिए नेक्स्ट है आपका स्वाधीनता को डैश कादुआर और कार्यों का प स्वाधीन रहते हैं तो इसको स्वाधीनता को प्राप्त करता है तो जो है उसके लिए स्वाधीनता को प्राप्त करता है तो जो है उसके लिए स्वाधीनता को प्राप्त करता है तो जो है उसके लिए स्वाधीनता को प्राप्त करता है तो जो है उसके लिए स्वाधीनता क तो यह तो आपका गलत है स्वाव लंबन का मतलब भी है कि इंसान खुद के ऊपर depend है यह भी गलत है तुछ विलोम पूछा पूछा है पराधीन इसका राइट अंसर है स्वाधीन था का मतलब खुद के अधीन खुद परदीपेंड पर यह नि दूसरे लोगों पर डिपेंड तो यह इसका राइट है चलिए यह रहा इसका राइट अंसर अगला है आपका निम्ले लेकित प्रशनों के उत्तर के रूप में फिर वह यह आपके चार ओप्शन वाले कोश्चन है दो नंबर के ठीक है किन ही दो के ध्यान से पढ़ना इसको कितने कोश्चन को attempt करना है पह दुसरा है चाहतर का जो रहने का स्थान होता है उसको कहते है क्या कहलता है वो उसको कारावास बोलते हम सबस्चा कैसे भोलगे एंघ कम एका ऊतियों केुट अवह डूलता है जहां तो ह outta चाहह तर ऊपी नहीं बोलते नीवास भोलते आप कुछ बच्चे बोलेगे जो हो सक अजिधे मेंयं भिता है चाहतर से दूर हुण सただ जल से भारखर सकति आपेम ठीचर रहते हैं दूसरे के साथ चाहते हैं डूसरे बर लिए तर दूसरे ऻातर है सचा सब्सक्राइब में से देशद थे नहीं नहीं मनंध को मम्मी आखे दुकार तो खिर्की इसमें से देशद सब्द कुन साइव का खिर्की थीच है चलिए अगला कोशन है आपका दिबिया साब जहाज पवन अब ये चार वर्ड में से कौन सा शबद फाड़सी फार्थी शबद कुन सा है तो इसमें जहाज जो आपका शबद है वो फार्थी ना तो डिबिया ना साफ है ना पवन पख deber हुशन के रूप में दिए गए नेक्स्ट है आपका अत्वा करके दूसरा दे रखा है यह समझ में इसको कर सकते हो यह भी ग्रामर का ही है लंबा है जिसका उदर ठीक है लंबा है उदर जिसका इसको हम क्या कहेंगे लंब उदर तो यह इसका आपका गया नेक्ष्ट कोषिण निम्नलिकित प्रसनों में कि वह क है उत्तर रहा है महाश्यों का संधी कर बाता है इसका प्रश्यों कई तो देखे इसको अलग करके या यह जमा का सब्द यह प्लस का सब्द चरके इस नहीं महाश्या भी आश्या दूसरा है आपका परोपकार का संधी विच्छेद बहुत ही बेसिक से कोश्चन है परोपकार का है आपका पर प्लस उपकार परोपकार तथा प्लस एव की संधी क्या है आपकी तथैव चलिए ठीक है दूसरा है सू प्लस आगत की संधी क्या है सू प्लस आगत स्वा और समास यह सिंपल से टॉपिक हैं आपकी ग्रामर के इनको आपको अगर डीटेल में भी पढ़ना होगा मतलब इतने जादा वैसा टफ भी नहीं आते हैं दूसरा दो नंबर की कोश्चन है यह पहला है परिक्रमा शब्द में उपसर्ग क्या है अब देखो दो शब्द हैं य परी परी क्रम शब्द में परी जो है उपसर्ग है विश्राम शब्द में कौन सा उसर्ग बताइए तो विश्राम शब्द है इसका है आपका विश्ञ जीरा शब्द में इसका पताईए कौन सा प्रतिया है कौनसा प्रतिया इस्तमाल के अगया है तो इसमें सज्वत हो गये आपका उपसर्ग इला ठीक है तो इला बड़े की मातरा लगेंगी क्यूंके इला इन्हीं खेट इला मतलिग देनाइस इला ठीक है तो सझील्ण के सब्सक्रेमित है इसे ही आपका एक ओर शब्द जो एक sentence हो, कहीं ना fully stop हो, ना कोमा आ रहा हो, मैंना fully stop तो कहरोगा, कोमा नहीं आ रहा हो, उसमें कुछ ऐसा नहीं हो, बस त्यरल सिंपल एक ही sentence, पहला है आपका, इसमें सन्युक्त वक्या पूछाए आपसे, ठीक है, जैसे कि सन्युक्त परिवार होता है, जहां पर काफी सा sentence, जिसमें दो sentence हो का, या मतलब थोड़ा बड़ा sentence हो, पहला है, महातमा गानी ने कहा कि गाय करुणा की कविता है, ठीक है, मैंने गौरा को देखा और उसे पालने का निश्चे किया, तीसरा है, अध्यापक चाहते हैं कि उनके शिश्य अच्छे बने, और चोथा है, मैंने बहुत सुंदर चुड़िया देखी, तो यह तो गलती आपका, इसमें आपका ख्यावला ठीक है, कि मैंने गौरा को देखा, और से पालने का निश्चे किया, यह आपका संयुक्त वाक्या है, अथ्वा में दूसरा भी दे रखा है, निमलिकित में से, मिश्र वाक्ये बतान सब्सक्राइब का जड़ा, तब उसने वहां नया वया पार शुरू किया, आप निमलिकित में से, शुद्ध वाक्ये कोन सा, शुद्ध वाक्ये का मतलब आपको शुद्ध दे रखाया है, आपको शुद्ध करना है, जैसे कि पहले है, मैंने अकबार पढ़ी, तो अकबार जो किनिया तरष इस वाले को सुद्ध कर सकते हो जैसे कि और भैंस का ताजdeshu दूद्ध मिलता है यहां ताज еंश का ताजी दूद्ध मिलता 가져 पहला उप्शन इसमें राइट है आपका यहां भैस का ताजा दूध मिलता है चलिए ऐसी बोलते है इस बात को नेक्स्ट है 27 नंबर का कोश्चन जिसमें पहला है आपका यह सारे आपके ग्रैमर वाली कोश्चन चल रहे हैं व्याकरण संबंधित तो पहला है इसमें आपका फूला ना समाना यहका मुहावरा होता है कि फूले नहीं समा रही मैं तो यह वह फूले नहीं है तो इस का मसgor़ा है तो पूले लैका मतलब होता है, बहुत खुछ होना अत्यानत प्रसन होना ठीक है निराश होना मुटान थोड़ी हो रहे हैं और इस बना मतलब होता है इस महावरे मतलब करें इस के परकार आप अप महमानों के स्वागत में डैश हम भारतियों की संस्कृति में हैं चार ओप्शन देंगे आपको पढ़े लेना परेशान नहीं हो ना कि जब आप के समने हम भारतियों के संस्कृति होती है कि महमानों के स्वागत में हम क्या करते हैं पापड़ बेलते हैं है या फिर उनको देखे नाग मोचड़ा हम भारतियों की संस्कृति क्या होती है कि हम अपने महमानों के स्वागत में पलके बिछा लेते हैं तो आपका यह थर्ड ऑप्शन राइट है जोड़ तोड़ कर रहे हैं महमान आएंगे और कितना क्या हिसाब बैठता है ऐसा नहीं करते पलके बिछाते हैं हम लोग महमाना चलिए यहां पर हम लोग खंड बैको डिसकस कर लेते हैं जिसमें आपसे विशनिस्ट और वर्नात्मक प्रशन पूछे गए हैं पहला है आपका क्या आपको निम्लिकित कावियांश के कवी और कविता का नाम बताओ कहां से लिए गया है चार नंबर का कोशन है यह पहला है इसमें पावस देखी रहीम मन कोईल साधी मौन और अब दादूर बकता भए हमको पूछत कौन यह जो है रहीम जी ने लिखा है और यह आपका पार नंबर 2 से लिए गया है जिसका नाम है दोहे यहां पर जो है उन्होंने कहा है इस दोहे में देखो इसमें कहा गया है आप कि रहे रहेम है घीवन का एक महतपूर सत्या को यह जो इसका कोई इनसान उता है लो फोने में अ गोझेद हो थो और द्यान किस्ता है तो वह चीज़े का प्रतीख है वर्शारीतु आने पर कोयल कि कर्तीए पावश को रिखांब आने पर पू्य हृग है इसको पता है कि तो वरशारीतु आने पर कोईल इतनी समझदार होती है इसको पता है कि अब मेरी मधूरवानी कोई नहीं सुनेगा आप तो मैंड़कों का दोर आ गया है क्योंकि वरशारीतु है तो आप तो लोग मैंड़क को पूछेंगे अब हमें कोई पूछेगा ठीक इस प्रिकार जो है समझदार वेक्ति की समझदार इसी में हैं कि वो जो है अपना छुप रहे फिर है ना तो आप मैंड़क हमेशा वो चुप रहेगी और यह कभी यह संदेश देना चाहता है कि विद्वान लोग उस समय महुंसाद लेते हैं जब मुर्ख वातिक बाते करते हैं लेकिन कुश स मैं बाद विद्वान अपने अनुकूल यानि अपना सही टाइम मिलने पर फिर से अपना बोलना शुरू कर देते हैं अथवा करके दूसरा भी है अगर यह वाला आपको जो है काव्याएं समझ में नहीं आता तो आप दूसरा भी कर सकते हो यह आपका चार नंबर काई है त उसको में करता है जिसे अज़ादी फिर से कुद्धाय यह तो यह नहीं मैंने आपको बतादू कि का और और शेणी की घोड़ा क्रम से घोड़ां करी में रोटी आ सकता है आजादी वह कपड़ा है जिसको दर्जी ही सिएगा यानि जो महनत करेगा वही आजादी भोगने का जो है सही हगदार होता है यह कविता अगर आप नहीं लिख पाओ बस इतना बता देना कि यह जो कविता है यह बाल चंदर चुली काड नाम है उनका उन्होंने यह कविता है उस पार्ट से लिए और इस कविता का जो ही अनुवादा वह असद्धे ने कि लिकई था तो एसका हंदिया अनुवाद किया था फन जादी ने तो तो सब्सप्रादी हिंदी के मशूर साहां प्र पता है लेकिन उसाद मतलब करना पता है खायद सब्सक्राइब करने हैं इसको सिंपल सी हिंदी में लिखना है खोल-खोल के जैसे कि थोड़ा सा वक्त चुराकर बतियाता है कभी-कभी शिकायत ना करने वाली गुम्सम बूढ़ी पृत्वी से उसका दुख अगर नहीं तो शमा करना मुझे तुम्हारे आदमी होने पर संदेह हुए ठीक है तो यह कविता है हमारी जो है कौन सी है बूढ़ी पृत्वी का दुख तो नहीं पर निर्मला लिखी अधिशितवली कवी बता जैसे कि इन का यह वे उसके बाध अदो को वर नदिज से गया है तो हमानव करना किया है जैसे कि जब इनसान के प्रकरति के चाहे पेड़ पोदे हो जीव जनतु हो कोई भी चीज हो अगर हम मानव उनको नुकसान पहुचाएंगे तो उनको भी तो दुख होता है ना है ना चलिए कॉमेंट करके मुझे जरूर बताना कि आप नेचर लवर होया लई होगे नेचर से किसको लबनी होता वही तो कवितरी दुख जताती है कि लोग अधिक सुईधाओं के लिए प्रकरति को बेदर्दी से उसका दोहन कर रहे हैं तो वो पूछती है ठीक है तो पूछती है कि थोड़ा सा वक्त निकाल कर कभी आपने सोचा है कि ये जो बूरी पृत्वी है विचारी जो गुमसुम रह तब इसको भी आटेम्ट कर सकते हो यह की दूसरी वाली कविता से लिया गया है है नील तल में भी गास भूरी ले रही रही लहरी यह दो है चंद्रगहना से लौटती बेर है तो उन्होंने वहां से लौटती बेर हारे भरे खेतों को देखा और उस से वह आनंदित हो गए फिर उस निर्जन छेत्र में उसने उसने कई सुंदर द्रश्य भी देखे कवी ने ठीक है और उसके नीले तलवे छोटी-चोटी यूनो भूरे रंगी घ्onne Mountain उगी हुए है आप पानी में देखते हो ना कभी उग jalti है तो यहीज बता रहा है ठीक है और उस घ्GEOS तो यह दो चांडी के बड़ा सा गोल खंबा आंख कोहें चंटकों कि अच्ट मेइक्शा एंथ is इसका ये था हमारा नेक्ट स्कोष्ण राइया निम लिकलटनों वेरा लिकल जहा कि थी तीन प्रशनों के अत्तर 25 से लिए भी तो होता है तो दो नंबर के तीन कोश्चन होंगे जो टोटल नंबर के होंगे पहला है देखो वही कविताइं हैं उन में से कितने प्रकार के आपके क्वेश्चन अभी तक पूछ ले गए हैं जैसे कि आपके फिलिंद ब्लेंग्स ट्रू फॉल्स और समय के मैच वाले और दायलोग का मिलानर करने वाले आपके शोड कोश्चन कोश्चन कवेश्चन के अपरशन कि सहीत को उपयां करें कि struggling होता है दूसरा है कविता के हिसाब से सुख और शान्ती चंदुर। नाम है इसके हिसाब से शुक शान्ती आईगी लेगी लिखना कौन सी कविता के वेस्फपर है। यह जो है चंदर गहना से लौट तिबेर कविता के बेस पर आपको लिखना है थर्ड है नगरों की अपेक्षा जो ग्रामी रंचल होता है गाउं के जो गाउं का जो हिसाब किताब होता है वहां शहरों से जादा प्रेम के लिए अधिक उर्वक उसको माना गया है अगला है च निरंतर और कठिन महनस से हम अपने किसी भी काम में स्किल्फुल हो सकते हैं किसी भी काम में कौशल को विक्सित कर सकते हैं और यही सफलता की कुंची है लगातार अभ्यास करने से जडमती भी सुजान हो जाता है मतलब जो बुद्धी हीन होता है जिसमें जो है बुद्धी को सायूंक से जीवन बिताएंगे थीक है तो सैकंड का ये था थर्ड का है के नगरों की तुल्ला में जो ग्रामिन उंचल होता है गाउं के जो लो लोग होते हैं गाउं का परिवेश होता है उसको ज़्यादा उुर वर्माना गया है क्योंकि महा की जो मिट्टी होती है इस प्रकार आपको इन चारों में से तीन प्रशनों के उत्तर देने हैं और इसमें भी आपको बीज-पचीस शब्दों में ही देने हैं सारे के सारे एक साथ आपको एक रूपने लेसंस को पढ़िए कविता निप लेजिए पहला है बहादूर के विख्तित्व के बारे आप दूसरा है सुखी राजकुमार कहानियीं के आधार पर राजकुमार के जीवनकाल और प्रितिमास बनने के बाद की तुल न की जिए ओर बताई यह कि आपको कौन सरूप पसंद आया है क्यों नाकुन क्यों बढ़ते हैं पाट का जो वेक्तित्व है ना वो साहस द्रंता और निश्टा से भरा है वो हमेशा दूसरों की मदद करने के लिए तयार रहता है और संगर्शों का सामना भी करता है यह उसका वेक्तित्व है जिसके को हमने 20-25 शब्दों में बयान किया है दूसरा है राजकुमार के जीवन काल मे स्थाइत्व है आप से पूछा गया है बताइए कि आपको सुथी राजकुमार जीवन काल में अच्छा लगता था जब वह जिंदा था या फिर उसकी प्रतिमा बनाकर लगा दी गई तो तब वह अच्छा लगता था तो आप कहसकते हैं कि हमें प्रतिमा के रूप में अच पुड़ मानते थे नेक्स्ट है कि महंद ने अंधे नगरी में रहने से इसले मना कर दिया क्यूंकि मुल्यवान वस्तुएं वह काफी सस्ती थी यानि जहां जिस राजयों को यहीं पता कि किस चीज का प्राइज होना चाहिए वह क्या नयाय करेगा और वह किस प्रकार से अ निम्रिकित प्रशनों में से किनी दो प्रशनों के उत्तर कि बीस पचैस्ट सब्दों में एपको लिखने हैं चार नंबर के monday कर दो दो नंबर के पहला ऑपका प्रशन है ढपको इसे कौन से कौन से मॉन्य मुल्यों को अपनाना चाहेंगी मंऌतु prisण को कि दूसरा है तो उस चैन की प्रिक्रिया का वर्डन कीजिए पहला आंसर है ठीके पहले मैं आप से पूछा गया है कि कौन से दो मानवीय मूल्यों को अपनाना चाहेंगे जिससे कि आपका भविश्य निर्मित हो तो आप बता सकते हो वह वैसा आपके उपड़ी पंड करता है आप आंसर मे लाएंगे चलिए हैं मुंषी प्रेमचंडした है तो इस कहानी की माध्यम से वह मानवता और समाजिक असमानता को उजागर करना था ठीक है इस कहानी की माध्यम से यह सभी चीजों को उजागर करना चाहते थे उन्होंफों ने शत्रंज के खेल से जीवन के संगर्च को जोड़ा, अगला है समाचारों की chain की प्रिक्रिया में, जब कोई समाचार चुना जाता है कि भी हां, इसको छापना है कल के एक बार में, तो किसीजा का ध्यान रखा जलता है, उसकी विश्वनियता का, उसकी प्रासांगिक्ता का और पाठकों की रूची का भी के इंसान सामने वाला क्या पढ़ना चाहता है तो इन तीन-चार चीज़ों को ध्यान में रखते हुए ही महतपुड घटनाओ का चुनाओ किया जाता है तो इस तरीके से आपको यहां पर तीन में से दो प्रशनों के उत्तर देने हैं चलिए नेक्स क्वेशन है 33 निम्लिकित गध्यांश को ध्यान से पढ़ी हो और पूछे गए प्रशनों के उत्तर दीजिए ठीके पांच नमबर का एक आपका जो है गध्यांश आएगा इसके नीचे कुछ क्वेशन दिये जाएंगे पांच नमबर का आप देखे यह आपके पठित गद्यान शाप पठित भी हमने देखा थे उपर तो यह आपके पठित है यानि आपके पाठों से ही लिए गए हैं गोरेया शहर पर उनने लगी अमीर अपने महलों में रंगरलिया मना रहे थे और गरीब हाथ फैलाई भीक मांग रहे थे वह अ पूछा गया है पाठो लेखक का नाम बताईए तो पाठ का नाम इसका क्या है सुखी राजकुमार ठीक है और इसके लेखक है ऑसकर वाइल्ड ऑसकर वाइल्ड चलिए दूजरा है लेखक ने इस गद्यांश में धनी और निर्धन वर्ग के जीवन और वैबहार की किन पीर अपने महलों में इस तरीके के काम कर रहे हैं और गरीब क्या कर रहे है निर्धन वो जो है फैलाई भीग मांग रहे हैं तो यह पांसर अजुआ इसक कोरे आघे हुएँ और चोकिदार ने इसको भागा रहा है तो जीवन राजकुमार को देखती है और उनको सीखती है तो चलिए यह इस तरीके से आप एक जो है अटेम्ट कर सकते हैं अगर समझ में नहीं आता तो इसके उप्षन में आपको दूसरा भी मिल जाएगा पठिद घद्यांज तो अत्वा करके आपके सामने दूसरा भी है इसमें है बात ये है कि कल कोतवाल को फांसी का होकम हुआ था और जब फांसी देने को उनको ले गए तो फांसी का फंदा बहुत बड़ा हुआ यह कहानी थी आपकी अंधेर नगरी है तो हम लोगों ने महाराज से अर्ज किया कि कि माराइन के अपराद में किसी सजादरzna दढ़ा तो इसी वासिघ तुम को ले जाते हैं कि Bellet COणन के नम बताई तो यहां पर आपको पहले पाठ। कर नाम बताना है वहारा पार्ट का द्चानाम है अंधिरनगरी 2 इसको लिखा है मुंशि परेम चंदगी ने खांटो लेखक का नामने परेंग चंडी ने उसको लिखा है गिए और यह नहीं करने के-लिए एक मोटे आढमी को पड़कर वांसी देने का निर्न लिया गया जब के असलिए पराधी और यह बताता है कि नियाए की परकडिया कितनी असंगठी तों कितनी अन्याई पूर्ण हो सकती है तीसरा वो यह है कि गध्याँच की भाशा शैली लिखे के कैसी है तो देखें जो हमने पड़ा है इसकी भाशा शैली है वह साधारन है सपश्ट है बाचीत का एक सभाविक प्रभाव है प्रेम चंदी में रोज मर्रा की भाशा को प्योग करके गहरे विच एक दिन दोनों मित्र मस्जित के खंडर में बैठे हुए शत्रंज खेल रहे थे मीर की बाजी कुछ कमजोर थी मिर्जा साहब उन्हें किष्ट पर किष्ट दिये जा रहे थे इतने में कंपनी के सैनिक आते हुए दिखाए दिये और वह गोरों की फोस थी जो लखना उपर मिर्जा साहब एक मस्जित के खंडर में बैठकर शत्रंज खेल रहे हैं मीर की स्थिती खेल में गमजोर है जबकि मिर्जा साहब उन्हें हर बार सलहा देकर जीतने में मदद कर रहे हैं इसी बीच लखन उपर अधिकार करने आई कंपनी के सैनिकों की एक गोरों की फोज दि हुए भी मित्रों को आपने आसपास के संकटों का ध्यान रखना पड़ता है अगर यह समझ में नहीं आता तो आप इसको स्किप करके दूसरा भी कर सकते हैं इस प्रकार से आपका दूसरा क्वेशन दिया जाता है कि मैं अपने को बहुत उचा महसूस करने लगा था अपने परिवार और संबंदियों के बड़पन तथा शान बान पर मुझे सदा गर्व रहा है अब मैं महले के लोगों को पहले से भी तुछ समझने लगा मैं सीधे मूँ किसी से बात नहीं करता किसी की ओठीक से देखता भी नहीं और दूसरे के बच्चों को मामूली सी शरारत प करता है तुछ समझने लगता है अब वो किसी से सीधे मुबात नहीं करता है और दूसरों के ओर ध्यान नहीं देता यहांँ तक कि दूसरों के बच्चों को छोड़ी-छोड़ी बातों पर बहुत करता है चंश होब पांच कर्सक्ते हैं इसमें आप पूरा डर रखिव कर सक से पूरा पूरा पैराग्राफ दे देंगे और लेकम कीजे एक तिहाई श passieren में में स्पोने मतलब क्या होता है आपको इस परकार से कितना बड़ा सा पयराग्राफ दे द्या और आप से कहा गया कि इसको कम शब्दों में लेकिन इस प्रकार लिखना है कि शब्द भी कम हों लेकिन जो इसके अंदर में बाते हैं वो भी सब की सब आ जाएं सार लेखन का यही अर्थ होता है ठीक है तो आप देखो इसको थोड़ा-थोड़ा सा पढ़ेंगे हलका-फुलका सा त्यूंकि ऐसा लिए इसके अंदर से शब्दने इसके उपर ही लिखना है कम शब्दों में धरम हमें दया करने का पढ़ाता है यह शरीर में प्रांट तक रहने तक दया भाव को त्याग नहीं चाहिए तो बैसिकली दया के ऊपर है कि इंसान के दिया कि ज़रूर है उसके उन्दर के अदर पढ़ लेंगे तो इस प्रकार से कम शब्दों में एक इतिहाई शब्दों में आप इसको बता पाएंगे जब आप इस प्रकार से लिखें तो ध्यान रखें कि जो महतवपूर इसके अंदर वो भी आप लिख लें सार लेखन में है ना कम शब्द भी हो जितने मांगे गए हैं और छोटे-छोटे सिंपल से हिंदी भाषा के सब्दापिस में इस्तिमाल करें ठीक है सिंपल से संटेंस करके चलिए अगला है आपका अगला आपका राइटिंग से से युज नहीं हो ना आपको क्या धिहान रखना है आप से सिंपल कहा गया है कि आपको एक पत्र लिखना है लेटर लिखना है वर्ड लिमिट कितनी है 100 कूंके 5 नंबर का है तो 100 लिमिनत में तो देंगे कम से कम लिखना किसको है प्रोबलम क्या है तुमारे मोहले में जल संपादक कोन होता है आपको कहा दियान रखनी है जो निउस-पेपर को प्रेंट करने काशा करते हैं The couple Gray part चाहिए काली उसमें आपका 90 परचंट आता ही है तो हिंदी में आप का सेम जैसे कि इंगलिश या नहीं संपादक के लिए पत्र लिखेंगे तो जब आप संपादक को पत्र लिखते हैं तो इस प्रकार लिखते हैं जब आप यहां पर लिख सकते हैं आपका नाम मतलब आपका एड्रेस वगरा है आपका नाम पता हो गया फिर आपकी तारीख हो गई ठीक है डेट छोड़के उसके बाद संपादक लिखिया संपादक को ही लिख रहे हैं और समाचार पत्र का नाम यानि जो भी निउस पेपर का ना लगा है कि महले में जल संकट से उत्पन कोन-कोन सी परिशानीय यानि यह रहा आपको विशा तो पहले ही दिया कि आपैसे आप यसे के हो गब जल संकट जिसको वाटर कैटर बोलते हैं उससे उत्पन परेशानियों के बारे में बताना चाहता हूं तो यहां पर आपको इंग्लिश में वैसे लिखना नहीं है मैंने आपको समझाने के लिए यह वर्ड यूस कर लिया है तो बस ऐसे ही जैसे कि आप लिखेंगे लेकिन एक लेकिन इन से जल प्रदूशन बढ़ रहा है इस प्रकार का जो आप पानी पिएंगे उसको प्योग में लाएंगे तो इससे बैसिक सी बात है भी होगा ही परेशानी तो इस संकट के प्योग से पानी में प्रदूशक मिल रहे हैं जिससे स्वास्ते पर बुरा असर पढ़ है जो बच्चे और बुजर्ग है उनको खास तोर पर खत्रा है किर्पिया इस समस्या को अपने समचार पत्र में उठाएं यानि छापें आप उनसे यह मत क्या ना कि इसको आप सॉल्व कर दें परेशानी को नहीं वह चाप सकते अपने अगपार में ताकि स्थानी प्रशा अपने खासरे घरामी को बसेशनन के अकि तुक्स हां अपने पत्र लगभग सोशब्दों नहीं परेशवदों में यहां पर कही हूं supported अपने बहुत को क हो अपने पे पहाय जो तो आपसे कहा गया है सोच अब्दों में लिखे जिससे सिने में देखने के दुर वैवसन से बचने के लिए इसमें सलहा दी गई हो आपको अपने मित्र को बताना है कि बहुत बहुत मतलब परेशानी हो जाएगी इसके बहुत दुष्प्रभाव होते हैं कैसे लिखोगे सब अपने मित्र का नाम प्रिय करके प्रिय अपने फ्रेंड का नाम इसको अशी लिखना शुरू कर देना कोई टैंशन नहीं है और बस यहां पर आप चीज आड़ कर देना अड्रेस उनका नमस्ते आशा है तुम अच्छे हो मैं तुम्हें सीने में देखने के दुरु अवैस करता है तो कोशिश करो कि सीने में देखना एक ख़त तक ही सीमित रखो ऐसे हैसे आप उसको समझा सकते हो मोटिवेट कर सकते हो और भी कुछ इसमें आप एड़ कर सकते हो यह हटा सकते हो ठीक है बड़ लिमिट का ध्यान लखन हंडेड वर्ड हो तुम्हा अपना ध्यान ल दिया जाएगा तीन चाहर टॉपिक दे देंगे और आपसे कहा जाएगा कि इन टॉपिक में से किसी एक टॉपिक पर निबंद लेखे लग भग ठीक है 300 शब्दों में अब यह कोई भी टॉपिक से लिएक रिलेटिड होता है अच्छा निबंद लेखन की प्रक्रिया क्या है किन-किन बातों का ध्यान रखना है और किस प्रकार आप निबंद लिख सकते हैं वह वीडियो भी आपको उसी प्लेलिस्ट में मिल जाएगी जो कि मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दी हुई है जैसे कि कोई भी जर्नल टॉपिक आपको दे जा सकता है निबंद में कई सारे होते हैं तो आपके पास चॉइस भी होती है लेकिन ध्यान रखिए कि जब आप निबंद लेखन करें तो उसमें उस टॉपिक को स्लेक्ट करें जिसके बारे में आप ज्यादा लिख सकते हो आपके माइन में ज्यादा पॉइंस आ रहे हैं जैसे कि शहरी करण से बढ़ समय बहुत ही कीमती होता है हर एक चीज से कीमती समय ही होता है इंसान का तो इसमें बता सकते हैं समय प्रबंदनिक महत्वपूर कौशल है जो जीवन के हर्चेतर में सफलता प्राप्त करने में मदद करता है तो आप इस परकार बता सकते हैं जिस भी टॉपिक से लेकर रिले और आपकी जो है इसमें राइटिंग स्किल्स देखी जाती है आप कितना सोच करके लिख सकते हो कितना आपकी स्किल्स क्या है आप किसी मुद्दे के उपर क्या-क्या विचार रखते हैं वो आपका निबंद लेखन में ही देखा जाता है इस तरीके के छोटे-छोटे वीडियो कैसी लगी है अगर आपको समझ में आया हो आपकी help हुई हो तो प्लीज मुझे comment section में जरूर बताइएगा आपका feedback हमारे लिए बहुत important होता है और हमें motivate भी करता है अगर आपको कोई भी doubt हो तो भी आप हमें comment कर सकते हैं description box में आपको Hindi के सभी chapters including आपका writing grammar सब कु आपके अंदर online classes भी हैं जिनको आप जोइन कर सकते हैं तो चलिए next video मिलते हैं और अगर आपकी help हुई हो तो इस वीडियो को share जरूर से करना और like कर देना पसंद आई हो तो चैनल पर पहली बार आए हो या फिर अभी तक subscribe नहीं किया है तो subscribe जरूर करके जाना आपके सपास ऐसे ही useful videos पहुंस दे रहेंगी तो चलिए see you in the next video till then keep studying in pie study thank you so much and goodbye